कि अगेन हम सौफ्ट्ट्र को पहले भी पढ़ चुके दुबारा से पढ़ते हैं कि हमारे पास दो तरह के सौफ्ट्र होते हैं application और system software application software की कौन-कौन सी categories होती हैं यह भी हम पढ़ चुके हैं फिर से पढ़ते हैं categorize इसको अगर किया जाए तो एक किस्टमाइज सोफ्टबर है और दूसरा पैकेज देख सोफ्टबर किस्टमाइज सोफटर क्या होता है JISका सथ करते हैं का कर्स्टमाइज सोफ्टर या कस्टम बिल्ड बिल्स सॉफ्टेर यह और देखें यह वो सोफ्टर है जो किसी अपने लिए this है किसी तरीके से अगर हम बात करें कोई किसी अधारे ने बनाया है इंस्टीरा ने बनाया है तो वह उनका अपना सोफ़ियर दूसरी तरफ हमारे पर स्ट अपने जो पुरी दुनिया के लिए होते हैं कि सी खास प्रटिकलर कस्टमर के लिए नहीं यहां पर देखें पैकेज्ड इसोफ्वेर इनको ऑफ दा शेल्फ भी कहा जाता है मैंने कहा था यह बहुत इंपोर्टेंट एमसी क्यों आफ दा शेल्फ पैकेज्ड सोफ्वेर के साथ कर लीजिए जैसे कि यहां पर देखें पावर पॉइंट है यह handle van Microsoft वेड़ यह कौन से लिए अब बात करते हैं आपरेटिंग सिस्टम की सिस्टम की डिक्वार करते होको भी ईकशन नें पीच्छे बता आया ऑपरेटिंग सिस्टम हमरे पास सिस्टमु आपकर्स होता है जो वह के के पुरे hardware को control और manage करता है इसी के जरीए हम user जो है इसको instructions देपाते हर्डवेर को इसी के जरीए application so Whisgeht वह इसको instructions दे पाते तो बेसी के लिए जह हमारे पास operating system है वो हमसे लेकर उसको करता है जीरो मंगे और hardware को देदेता है इसी तरहे कैसně application सौफ़ेर को भी इसी तरी के सींस्ट्रेक्शन देनी पड़ती और अपरेटेंग सिस्टम बेशिकर इनसे इंस्रेक्शन ले रहा होता है और उसके बाद वह हार्डवेर को बता रहा होता है कि यह आप से क्या कहा रहा है में अब हम बात करते हैं अब बात करते हैं function of operating इसके स्टम देखें यह मैंज़ करता है। hardware resources को. hardware resources हमारे पास उसमें जितने भी hardware resources हो. चाय Pacis CPU वो मेमरी हो. चाये वो सारे hardware हो इन सब को and Work. फिस्त-ब करता है. आपके पास CPU at the same time RAM के अंदर data store कर रहा होता है. और से वापस भी ले रहा होता है. तो RAM में data कितना store कैसे किया जाएगा, कितने cells बनाने हैं, उसके addresses ये सारे के सारे आपके operating system को मालूम होते हैं फिर load, execute program, program को load भी करता है, execute भी करता है, load का मतलब RAM के अंदर store करना और execute का मतलब CPU के अंदर store करना है उसके बाद देखे data security है, providing interface to the user, यही operating system की वज़ा से मैं अभी अपने computer के hardware से interact कर पा रहा हूँ यह मुझे interface operating system यानि के windows बगारा ने provide किया हुआ, command prompt या graphical user interface क्राम, command prompt पराने वक्तों में हम line या add करके या commands देखे करते थे लेकिन आज के दोर में graphical user interface मेरे पास बड़े खुबशूरत से buttons है even though I can control this whole system with this pen और मैं यहां पर लिख भी सकता हूँ जो कि आपको नजर आ रहा है, यह देखे मैं लिख सकता हूँ, ठीक है जी, यहां पर next देखते हैं